एक बड़ी प्यारी कथा, एक एक प्रसंग है जो गुरु रामकृष्ण परमहंस बार बार कहते थे। एक बार की बात है कि कहीं गांव में बाढ़ आई थी, बरसाती बाढ़। बाढ़ के कारण से क्या हुआ कि कोई झोपड़ी बह गई थी बाढ़ में, और झोपड़ी जो थी वो जब बह रही थी तो झोपड़ी साबुत थी, मतलब टूटी फूटी नहीं थी, छोटी सी झोपड़ी थी और पानी के तेज फ्लो में वो बह जा रही थी। अब झोपड़ी जब बह रही थी तो उस झोपड़ी के साथ कोई बड़ी सी पेटी भी उस झोपड़ी के अंदर बह जा रही थी। जब वो पेटी भी बह जा रही थी तो बांध पे खड़े कुछ लोगों ने जब देखा था तो उसमें एक इंसान ऐसा था जो सोचता है कि वो पेटी कुछ बह जा रही है और उस पेटी में ज़रूर लगता है कि कोई अच्छी चीज़ होगी, कोई कीमती चीज़ होगी। तो वो इंसान क्या करता है, ज़ोर से छलांग मारता है, जैसे झोपड़ी उसके पास आती है दौड़ के जाता है, छलांग मारता है और झोपड़ी के दरवाजे से वो झोपड़ी के अंदर घुस जाता है उस पेटी को निकालने के लिए, राइट। तो पेटी को निकालने के लिए जब अंदर घुस जाता है तो फिर उसके बाद से वो पेटी खोलता है जाकर, तो देखता है तो खाली पेटी है, लकड़ी की पेटी है, खाली है। <laughs> तो लकड़ी की पेटी को खाली देखकर वो पछताता है और सोचता है मैं बाहर निकल जाऊं। तो दूसरे लोग जो खड़े थे किनारे पे, उस बहती हुई धारा में झोपड़ी के साथ उस इंसान को बहते हुए जब देख रहे थे तो उन्होंने जोर लगाकर, आवाज़ लगाकर कहा था, अरे बाहर निकल जाओ, नहीं तो तुम भी बह जाओगे, तुम भी मर जाओगे इस बाढ़ में। तो वो इंसान जो झोपड़ी के अंदर घुसा हुआ था वो कहता है, मैं निकलना तो चाहता हूं लेकिन मैं क्या करूं, अब तो झोपड़ी मुझे छोड़ ही नहीं रही है, मैं तो झोपड़ी में फंस गया हूं, मैं निकल ही नहीं पा रहा हूं। तो हालत क्या है कि इंसान अपनी स्वेच्छा से झोपड़ी रूपी बंधनों में जाता तो है, लेकिन झोपड़ी छोड़ देगी इसमें आपकी स्वेच्छा कार्य नहीं करती। सेम यही होता है, इंसान स्वेच्छा से अपने मित्रों के कहने पे किसी नशे को शुरू कर देता है, लेकिन कुछ दिनों के बाद से नशा ही पकड़ लेता है, ऐसे जकड़ लेता है कि उस नशे के चंगुल से वो बाहर निकल नहीं पाता है।